बिग बॉस OTT 3 में अर्मान मलिक और उनकी दोनों पत्मियों को लेकर काफी सवाल उठे इसके बाद घर से बेघर होकर लोगों की बात सुनने के बाद पायल ने तलाक का एलान किया हलाकि बात में उन्होंने अपना इरादा बदल लिया अब पायल ने अपना जन्म दिन सलिब्रेट किया है और वो कृतिका के साथ डांस करते हुए भी नजर आई आए जानते हैं पूरी खबार लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो तुरंती हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नीचे दिये गए बैल आइकन को भी प्रेस कर दें उससे जब भी हमारे चैनल पर कोई भी नया वीडियो आएका तो आपको नोटिफिकेशन मिल चाएका विवादित रियालिटी शो बिग बॉस OTT3 में हिस्सा लेने के बाद यूट्यूबर अर्मान मलिक और उनकी दोनों पत्मियों पायल मलिक, कृतिका मलिक की फैन फॉलोईंग में काफी इजाफा हुआ है ये तीनों सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं और वहाँ अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़ी चीज़े फैन्स के साथ शेयर करते हैं अब हाल ही में पायल ने अपना बर्दे सेलिब्रेच करते हुए एक वीडियो शेयर किया है इस वीडियो में वो अपने परिवार के साथ काफी इंजॉय करती हुए नसर आ रहे हैं उनके इस वीडियो पर फैन्स ने भी रियाक्श्ट किया है और उदे बढ़ाई दी है पायल ने अपने सोशल मीडिया हैंडल इंस्टरग्राम पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वो अर्मान और क्रितिका का साथ मिलकर अपने जनदिन का केक काटते हुए नसर आ रहे हैं इसके बाद वो सभी को केक खिलाते हुए भी नसर आ रहे हैं वीडियो के लास्ट में पायल अपनी सौतन क्रितिका के संग डांस भी करते हुए नसर आती है इस वीडियो को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा गया है कि जन दिन की हार्दिक शुपकामनाय पायल मलिक भगवान आपका भला करे वीडियो में देखा जा सकता है कि इस दौरान बर्दे गल ने पिंक ब्लाउस के साथ येलो लहंगा पैना है मैं क्रितिका परपल कलर की ड्रेस में नजर आ रहे है पायल के इस वीडियो पर उनके फैंस ने भी उन्हें विश किया है एक यूजर ने लिखा कि हैपी बर्दे पायल दूसरे ने लिखा कि कुछ दिनों पहले तो इन्होंने बोला था कि अब आप अपना नहीं बच्चों का जन दिन मराएंगे मैं कुछ लोगों ने एक बार फिर पायल के तलाक वाले कमेंट पर रियाक्ट किया है बता दे कि पायले बिग बॉस से बाहर आने के बाद कहा था कि वो जल्द ही अर्मान से तलाक लेंगे और अपने बच्चों के साथ कहीं हलक रहेंगी बॉलिवुट के ऐसे अपडेट्स के लिए बने रहें और जुडे रहें 4 पीम बॉलिवुट के साथ